Good afternoon everyone, मैं हूं अभिषेक गौरहा और आप सभी का स्वागत है Competition Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। हम डील कर रहे हैं current affairs और आज हमारे लिए है छत्तीसगढ़ पर बेस्ड एमसीक्यूज का डे, यानी कि कल हमने क्या किया था, छत्तीसगढ़ पर बेस्ड current affairs को सब्जेक्टिव वे में डील किया था और आज हम करने वाले हैं क्या, उसके एमसीक्यूज सॉल्व। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल हमारे लिए होगा, Which amongst the following district of Chhattisgarh reported maximum forest fire incidences in 2024? यानी कि छत्तीसगढ़ के निम्न में से कौन सा जिला 2024 में अधिकतम वन अग्नि या फिर जंगल की आग दर्ज करने वाला जिला बन गया है? सर्वाधिक जंगल की आग की जो घटनाएं हैं वो कौन से जिले में दर्ज की गई हैं? A Sukma, B Dantewada, C Bijapur या फिर D Bastar. A Sukma, B Dantewada, C Bijapur या फिर डी बस्तर। तो इस सवाल का जवाब हमारे पास में हो जाएगा option number option number C Bijapur. तो बीजापुर वो हमारा जिला है छत्तीसगढ़ का जहां 2024 में सर्वाधिक फॉरेस्ट फायर्स के इंसिडेंसेस हमें देखने मिले हैं। दूसरा हमारे पास, what is rank of Chhattisgarh in forest fire incidences in India in 2024? मतलब 2024 में सर्वाधिक आपका जंगल की आग की घटनाओं में छत्तीसगढ़ का रैंक ओवरऑल इंडिया में क्या रहा? फर्स्ट रैंक पर रहा है उड़ीसा, सेकंड पर रहा है आंध्र प्रदेश। तो फिर छत्तीसगढ़ का रैंक क्या रहा है? पांच, छह, सात या फिर सेकंड? तो यहां से हमको पता चल गया सेकंड तो नहीं है, क्योंकि सेकंड कौन है? आंध्र प्रदेश है। तो छत्तीसगढ़ का रैंक इसमें रहा है ऑप्शन नंबर ए पांचवा। फिफ्थ नंबर पर सबसे ज्यादा फॉरेस्ट फायर के इंसिडेंसेस हमारे छत्तीसगढ़ में हमें देखने मिली हैं। In which district of Chhattisgarh Ramtala and Kranti जलाशय या फिर dams, Ramtala and Kranti dams are situated? Chhattisgarh के किस जिले में रामतला और क्रांति जलाशय या फिर बांध क्या है, स्थापित है या फिर स्थित है? ये जो दोनों के दोनों बांध हैं ये आपके हाफ नदी पर बनाए गए हैं, हाफ नदी पर। और वर्तमान में यहां पर एक बहुत ही रेयर पक्षी देखने की मिली है, एक बहुत ही रेयर क्या बर्ड देखने को मिली है, और आप लोगों को बताना है ये हा, हाफ नदी या फिर रामतला और क्रांति जलाशय छत्तीसगढ़ के किस जिले में है? A Mungeli, B Gaurela Pendra Marwahi, C Kabirdham या फिर D Rajnandgaon. A Mungeli, B Gaurela Pendra Marwahi, C Kabirdham या फिर डी राजनांदगांव। आप लोगों को बताना है इनमें से आपका आंसर कौन सा होगा, यानी कि रामतला और क्रांति जलाशय आपके छत्तीसगढ़ के कौन से जिले में स्थित है? A Mungeli, B Gaurela Pendra Marwahi, C Kabirdham या फिर डी राजनांदगांव। तो इसका आंसर हो जाएगा आप लोगों के लिए option number C, option number C Kabirdham. Kabirdham में है ये दोनों ही जलाशय, है ना। और यहाँ पर ब्लू टेल्ड बी ईटर नामक पक्षी देखी गई है अभी। Blue tailed bee eater, blue tailed bee eater, ये उस पक्षी का नाम है जो हाल ही में कहाँ देखने मिली है? क्रांति और रामतला जलाशय के डुबान क्षेत्रों में। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, which amongst the following places is also known as Kedar Tirth? Very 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 important. Kedar Tirth इनमें से किसे कहा जाता है या फिर किसका और भी नाम है? क्या ये मल्हार का नाम है केदार तीर्थ? क्या ये कंकेश्वर महादेव का है, कनकेश्वर महादेव कोरबा के हैं, या फिर ये मदकू द्वीप का नाम है, या फिर ये तपकरा का नाम है? मल्हार का, कनकेश्वर का, मदकू द्वीप का या फिर तपकरा का, इनमें से कौन सी ऐसी स्थल है जिसका नाम और क्या है, केदार तीर्थ नाम भी है? A Malhar, B Kankeshwar Mahadev Korba, C Madku Dweep और डी तपकरा। तो यहां से आप लोगों के लिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी महादेव मदकू द्वीप। तो ये मदकू द्वीप है जिसे और किस नाम से जाना जाता है? केदार तीर्थ के नाम से जाना जाता है। यहाँ की खास बात यह है, यहाँ पर 19 मंदिर हैं, 19 मंदिर हैं जिन्हें पुरातत्वविदों ने क्या किया है, पुरातात्विक उत्खनन के माध्यम से बाहर निकाला है। इस 19 मंदिरों में से जो 10वें क्रमांक का मंदिर है, टेंथ नंबर का मंदिर है, वो पूर्व की दिशा में उसका क्या है, प्रवेश द्वार है। ईस्टर्न फेसिंग क्या है वो प्रवेश द्वार। जबकि 1 से लेकर के 9 तक और 11 से लेकर के 18 तक ये सभी वो मंदिर हैं जिनका प्रवेश द्वार किस ओर मुख में है, ये पश्चिम दिशा में है।
है ना। और ये कौन सा द्वीप है? मदकू द्वीप है, शिवनाथ नदी के किनारे पर स्थापित है, या फिर ये कहा जाए शिवनाथ नदी में एक निर्मित होता है, ये आइलैंड जैसा दिखता है, द्वीप जैसा, फ्रॉग की तरह इसका शेप है, यानी कि मेढक की तरह, इसलिए इसका नाम क्या पड़ा है? मदकू द्वीप पड़ा है। कहां पर स्थित है ये? बिलासपुर जिले में है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अगला जो हमारा सवाल हो जाएगा, where is the conservational efforts of hill myna the state bird of Chhattisgarh being done? यानी कि पहाड़ी मैना, जिसे हमारे राज्य की राजकीय पक्षी क्या किया गया है, घोषित किया गया है, जिसका आपका साइंटिफिक नेम क्या है? ग्रैक्यूला रेलिजियोसा पेनिनसुलरिस। ये है आपका साइंटिफिक नेम, है ना, किसका? पहाड़ी मैना का। आपको ये पूछा गया है कि इसका जो संरक्षण का कार्य है या फिर संरक्षण के प्रयास हैं, ये कहाँ किए जा रहे हैं? क्या ये इंद्रावती नेशनल पार्क में है, क्या ये कांगेर वैली नेशनल पार्क में है, या फिर ये गुरु घासीदास नेशनल पार्क में है, या फिर ये सीता नदी उद्यंती टाइगर रिजर्व में है? आप लोगों को बताना है आपकी जो पहाड़ी मैना राजकीय पक्षी है, इसका संरक्षण किस क्षेत्र में किया जा रहा है? क्या ये इंद्रावती नेशनल पार्क में किया जा रहा है, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान में किया जा रहा है, गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान में किया जा रहा है, या फिर सीता नदी उद्यंती टाइगर रिजर्व में किया जा रहा है? पिछले 20 सालों से पहाड़ी मैना को कैप्टिविटी में, यानी कि बांध करके इनका प्रजनन करा करके इनकी संख्या को निरंतर बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा था, लेकिन ये सक्सेसफुल नहीं होने के कारण इन्हें फाइनली इनके जो आपका नेचुरल आवास है या फिर आपका इनका क्या है, नेचुरल हैबिटेट रहा है, वहां पर इनका क्या किया गया है, संरक्षण किया गया है। इनके लिए कृत्रिम कृत्रिम घोंसले बना करके, आर्टिफिशियल नेस्ट बना करके इन्हें क्या किया गया है, संरक्षण करने की कोशिश की गई है, मतलब इनके प्राकृतिक आवास में। और हमारे लिए बहुत अच्छी न्यूज मिल गई है कि अब इनकी जो जनसंख्या है वो 800 प्लस हो गई है हमारे छत्तीसगढ़ में। 20 सालों से लगभग ये 5 से 10 बनी हुई थी, 5 से 10 इनकी जनसंख्या बनी हुई थी, लेकिन पिछले दो सालों में सन 2022 से लेकर के 2024 के बीच में इनकी जनसंख्या में अब अनप्रेसिडेंटेड क्या हुआ है, वृद्धि हुई है, देखने को मिली है। और अब इनकी जनसंख्या कितनी हो गई है, अब इनकी जनसंख्या लगभग हो गई है 800। आप लोगों को बताना है इनका संरक्षण कहाँ किया जा रहा है, इंद्रावती नेशनल पार्क में, कांगेर वैली राष्ट्रीय उद्यान में, गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान में, या फिर सीता नदी उद्यंती टाइगर रिजर्व में।
तो इसका आंसर हो जाएगा आप लोगों का B, option number B, Kanger valley national park में हमारा जो राजकीय पक्षी है उसका क्या किया जा रहा है, संरक्षण किया जा रहा है। अगला हमारा देखते हैं, Madku island is formed on which river? Madku द्वीप किस नदी पर स्थित है? A Shivnath, B Arpa, C Jonk या फिर D half. A Shivnath, B Arpa, C Jonk या फिर डी हाफ। कहां पर आपका मदकू द्वीप स्थापित है, कौन सी नदी पर, ये आप लोगों को बताना है। तो इसका जवाब आप लोगों के लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, शिवनाथ नदी पर यह है क्या स्थित, और कौन से जिले में है, बिलासपुर जिले में स्थित है। आगे चलते हैं अगला, the industrial policy of Chhattisgarh operational in Chhattisgarh is. Chhattisgarh में जो लागू आपकी छत्तीसगढ़ औद्योगिक नीति है वो कब से कब तक जो वर्तमान चल रही है उसका आप लोगों को जवाब देना है। कब से कब तक वो चल रही है? पहली अप्रैल 2019 से लेकर के 31 मार्च 2024 तक, फर्स्ट नवंबर 2019 से लेकर के, यहां पर 2019 होगा, फर्स्ट नवंबर 2019 से लेकर के 31 अक्टूबर 2024 तक, या फिर फर्स्ट अप्रैल 2022 से लेकर के 31 मार्च 2027 तक, या फिर फर्स्ट नवंबर 2022 से लेकर के 31 अक्टूबर 2022 तक। तो जो वर्तमान के छत्तीसगढ़ में औद्योगिक नीति है या फिर इंडस्ट्रियल पॉलिसी है वो कब से कब तक के लिए चल रही है, इसका जवाब आप लोगों को देना है। ऑप्शन ए हो जाएगा फर्स्ट अप्रैल 2019 से लेकर के 31 मार्च 2024 तक, दूसरा हो गया 1 नवंबर 2019 से लेकर के 31 अक्टूबर 2024 तक, तीसरा हो गया फर्स्ट अप्रैल 2022-23 से लेकर के 31 मार्च आपका 2027 तक, या फिर पहली नवंबर 2022 से लेकर के 31 अक्टूबर 2022 तक ये चल रही है। तो इसका जवाब आप लोगों के लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, फर्स्ट नवंबर से लेकर के 31 अक्टूबर 2024 तक चलेगी ये, और 1 नवंबर 2024 से लेकर के 31 अक्टूबर 2029 तक हमारी नई औद्योगिक नीति बनने वाली है, जिसमें हमारा अगला क्वेश्चन उसी से ही संबंधित है। नई औद्योगिक नीति जिसे 2024 बोला जाएगा, जिसे नई औद्योगिक नीति 2024 बोला जाएगा, में निम्न में से किस शहर को छत्तीसगढ़ के आईटी और फार्मा हब के रूप में विकसित किया जाएगा? Which amongst the following cities will be developed as IT and pharma hub of Chhattisgarh in new industrial policy? क्या ये हथखोज भिलाई हो गया, क्या ये तिल्दा नेवरा रायपुर होगा, क्या ये तिफरा होगा बिलासपुर का, या फिर नवा रायपुर होगा? कौन से शहर को आईटी और फार्मा के हब के रूप में विकसित किया जाएगा?
हथखोज भिलाई, तिल्दा नेवरा रायपुर, तिफरा बिलासपुर या फिर डी नवा रायपुर। तो ये यहां से आप लोगों के लिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी नवा रायपुर। नवा रायपुर को नवीन औद्योगिक नीति 2024 में, जो कब से कब तक लागू होने वाली है, फर्स्ट ऑफ नवंबर 2024 से लेकर के 31 अक्टूबर 2029 तक पांच सालों के लिए ये जो नई औद्योगिक नीति है वो लागू रहेगी। और इसमें नवा रायपुर को IT और फार्मा हब के रूप में क्या किया जाएगा, विकसित किया जाएगा। और एक और जो हमारा एक बुनियादी इसमें स्ट्रक्चर बनाया जाएगा वो है आपका बिलासपुर कोरबा इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बनाया जाएगा, इसमें बनाया जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास में क्या है। रायपुर छत्तीसगढ़ में स्थित कुम्हारी बांध, कुम्हारी बांध का निर्माण किस वर्ष हुआ था? रायपुर छत्तीसगढ़ में स्थापित या फिर स्थित कुम्हारी बांध का निर्माण किस वर्ष हुआ था? इसका जवाब आप लोगों को देना है। 1925, 1926, 1927 या फिर 1928। ये सवाल हमारे लिए इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि छत्तीसगढ़ में पहली बार ऐसा कारनामा किया जाने वाला है जहां पर एक बांध को जो किसी भी नदी या नाले पर स्थापित नहीं है, इसको दो नदियों से, समोदा और महानदी से क्या किया जाएगा, पाइपलाइंस के माध्यम से इसे जोड़ा जाएगा। इसे पूर्णतः क्या किया जाएगा, मानसून का जो एक्स्ट्रा बारिश होगी, जो एक्सेस रन ऑफ होगा, उससे इसे भरा जाएगा और इससे 50 गांवों को, 50 गांवों को क्या किया जाएगा, सिंचाई व्यवस्था दी जाएगी, सिंचाई व्यवस्था दी जाएगी। तो ये कब निर्माण हुआ, इसका आप लोगों को जवाब देना है। 1925, 1926, 1927 या फिर 1928। तो यहां से आप लोगों के लिए इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 1927। 1927 में अंग्रेजों द्वारा रायपुर में कुम्हारी के, रायपुर के कुम्हारी में एक बांध बनाया गया था जिसे हम क्या बोलते हैं, कुम्हारी बांध कहते हैं। कुम्हारी बांध रायपुर की कुल जल धारण क्षमता कितनी है? क्वेश्चन नंबर 10, कुम्हारी बांध रायपुर की कुल जल धारण क्षमता कितनी है? Total water holding capacity of Kumhari dam of Raipur is option number A 10.7 million cubic metres, option number B 11.6 million cubic metres, option number C 15.8 million cubic metres या फिर option number D 48.7 million cubic metres. Very important.
अभी कुम्हारी डैम आप लोगों का चर्चा में बना हुआ है और यहां से सवाल आने की संभावनाएं काफी है। तो कुल जल धारण क्षमता कितनी है? 10.7 million cubic metres, 11.6 million cubic metres, 15.8 million cubic metres या फिर 48.7 मिलियन क्यूबिक मीटर्स। इसका जवाब हमारे लिए हो जाएगा option number B, 11.6 million cubic metres. 11.6 million cubic metres है इसकी क्या वाटर होल्डिंग कैपेसिटी या फिर जल धारण की क्षमता। अगला जो हमारा सवाल है यह है, ई संवीक्षा पोर्टल निम्न में से किससे संबंधित है? ई संविका, सामविका, ई सामविका, माफ कीजिएगा, ई संविका पोर्टल निम्न में से किससे संबंधित है? E Samvika portal is related to which of the following? School education department, स्कूली शिक्षा विभाग, tourism department of Chhattisgarh, Chhattisgarh का पर्यटन विभाग, टैक्स डिपार्टमेंट ऑफ छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ का कर विभाग, या फिर नन ऑफ द अबव, इनमें से कोई नहीं। तो ई सामविका नामक एक पोर्टल हाल ही में जिसे रिलीज किया गया है वह इनमें से किससे संबंधित है, इसे आप लोगों को बताना है। और ये भी आप लोगों के एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये प्रशासन की दृष्टि से या फिर प्रशासन में साइंस एंड टेक्नोलॉजी के उपयोग से संबंधित आपका सवाल हो जाएगा। तो इसका जवाब आप लोगों के लिए हो जाएगा छत्तीसगढ़ का कर विभाग, छत्तीसगढ़ का कर विभाग या फिर टैक्स डिपार्टमेंट ऑफ छत्तीसगढ़, ये हो जाएगा इसके लिए आंसर। आगे चलते हैं, who is the present state tax commissioner of Chhattisgarh? Chhattisgarh में वर्तमान राज्य कर आयुक्त कौन है? राज्य कर आयुक्त, state tax commissioner, state tax commissioner वर्तमान में कौन है, इसका आप लोगों को जवाब देना है। ऑप्शन नंबर ए है Amit Kataria, option number B है Rajat Bansal, option number C है ओपी चौधरी, या फिर ऑप्शन नंबर डी है मुकेश कुमार। अमित कटारिया, रजत बंसल, ओपी चौधरी या फिर मुकेश कुमार, कौन है वर्तमान में राज्य के कर आयुक्त? तो यहां से आप लोगों का जवाब हो जाएगा option number B, Rajat Bansal. Rajat Bansal है हमारे राज्य के, के क्या राज्य कर आयुक्त। Question number 13, Which amongst the following institutions are selected for building common incubation center for Chhattisgarh? मतलब छत्तीसगढ़ में कॉमन इंक्यूबेशन सेंटर बनाने के लिए निम्न में से किस संस्थानों का चयन किया गया है? पूरे देश भर से 77 संस्थानों का चयन किया गया है, जिसमें से छत्तीसगढ़ में से किनका किनका या फिर किसका चयन किया गया है ये आप लोगों को बताना है। कृषि प्रौद्योगिकी महाविद्यालय रायपुर, कृषि महाविद्यालय जगदलपुर, कृषि महाविद्यालय अंबिकापुर या फिर ऑप्शन नंबर 4 ई राघवेंद्र राव बिलासपुर।
कृषि प्रौद्योगिकी महाविद्यालय रायपुर यानी कि agricultural technology college Raipur. Option number B कृषि महाविद्यालय जगदलपुर यानी कि agriculture college Jagdalpur. Option number C कृषि महाविद्यालय अंबिकापुर यानी कि एग्रीकल्चरल कॉलेज अंबिकापुर, या फिर चौथा ई राघवेंद्र राव बिलासपुर, ई राघवेंद्र राव बिलासपुर। ऑप्शन है हमारे पास में केवल एक, एक और दो, एक दो और तीन, या फिर एक दो तीन और चार, एक दो तीन और चार। केवल एक, एक और दो, एक दो तीन, या फिर एक दो तीन और चार। तो अभी हमने बताया पूरे भारत में कितने संस्थानों का चयन किया गया है इंक्यूबेशन सेंटर्स के लिए, 77 का किया गया है। छत्तीसगढ़ में कितने का किया गया है? छत्तीसगढ़ में किया गया है दो संस्थानों का चयन। और ये दो संस्थानें कौन-कौन सी हैं? ऑब्वियसली अगर हमारे ऑप्शन से हम देखें तो केवल वन और दो हमारे पास में आंसर हो जाएगा। कौन कौन से हैं? कृषि प्रौद्योगिकी महाविद्यालय रायपुर यानी कि एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजी कॉलेज, जो कि इंदिरा गांधी कृषि यूनिवर्सिटी जो है, विश्वविद्यालय जो है इंदिरा गांधी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी, वहां पर क्या है, स्थापित है। दूसरा है कृषि महाविद्यालय जगदलपुर, इसका नाम क्या है? जो जगदलपुर में कृषि महाविद्यालय है उसका नाम क्या है, ये आप लोग कमेंट करके बताएंगे। और ये दोनों आपके क्या है, वो संस्थानें हैं जिनका चयन किया गया है कॉमन इंक्यूबेशन सेंटर्स बनाने के लिए। कृषि महाविद्यालय अंबिकापुर, इसका भी एक पर्टिकुलर नाम है, आप लोगों को कमेंट करके बताना है इसका नाम क्या है। यानी कि जो जगदलपुर में पाए जाने वाला कृषि महाविद्यालय है उसका भी नाम क्या है, अंबिकापुर में जो कृषि महाविद्यालय है उसका नाम क्या है, और बिलासपुर में जो कृषि महाविद्यालय है उसका नाम क्या है, आप लोग कमेंट करके हमें बताएंगे। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा है, नगर निगम के लिए निर्धारित वार्डों की न्यूनतम और अधिकतम संख्या क्या है? वर्तमान में आपकी जो नगर नगरीय निकाय हैं उनमें चुनाव होना है नवंबर दिसंबर में, इसलिए इस साल आप लोगों के लिए नगरीय निकाय क्या हो जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो आप लोगों को बताना है नगर निगम यानी कि म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन जो है उसमें <clears throat> मिनिमम और मैक्सिमम जो वार्डों की संख्या है वो कितनी होनी चाहिए या फिर कितनी बताई गई है। ऑप्शन नंबर ए 15 से 40, मतलब 15 न्यूनतम अधिकतम 40, 20 से 45 यानी कि 20 न्यूनतम 45 अधिकतम। ऑप्शन नंबर सी 40 और 85, मतलब 40 न्यूनतम और 85 अधिकतम, या फिर ऑप्शन नंबर डी 40 न्यूनतम और 70 अधिकतम।
पंद्रह चालीस, बीस पैंतालीस, चालीस पचासी या फिर चालीस सत्तर। तो यहां पर आप लोगों के लिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चालीस और सत्तर। मतलब चालीस न्यूनतम होगी क्या नगर निगमों में वार्डों की संख्या, और सत्तर होगी मैक्सिमम, है ना। नगर निगमों का गठन एक लाख से ज्यादा जनसंख्या वाले, एक लाख से ज्यादा जनसंख्या वाले उन क्षेत्रों में किया जाता है जो क्या होते हैं, शहरी होते हैं। और यहां पर चालीस से लेकर के सत्तर तक क्या होंगे, वार्ड होंगे, और इन वार्डों में से प्रत्यक्ष रूप से चुनकर प्रतिनिधि चुने जाएंगे। वर्तमान स्थिति के हिसाब से यहां पर जो आपकी राजनैतिक प्रमुख होंगे, पॉलिटिकल हेड, इन्हें क्या बोला जाएगा, मेयर कहा जाएगा या फिर महापौर। और ये जो महापौर है, अभी वर्तमान में इनका चुनाव किस प्रकार से हो रहा है, अप्रत्यक्ष रूप से किया जा रहा है, मतलब इनडायरेक्टली किया जा रहा है। और ये व्यवस्था हमारे भूपेश बघेल जी की जो सरकार थी उस समय से इसे अपनाया गया है। वर्तमान में फिर से आपकी भाजपा की सरकार आने के बाद से ये बात शुरू हो गई है कि मेयर का जो चुनाव हो वो प्रत्यक्ष रूप से हो, मतलब उन्हें कौन चुने, उन्हें हमारे बीच से ही हम चुन करके क्या करें, नगर निगमों में स्थापित करें। वहीं एक आपका प्रशासनिक प्रमुख भी होंगे, प्रशासनिक प्रमुख, और ये कौन हो गए नगर निगम में, आयुक्त, नगर निगम के आयुक्त या फिर कमिश्नर, और ये होते हैं आईएएस रैंक के ऑफिसर। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अगले हमारे पास सवाल है, What can be the maximum number of seats for municipal corporation with more than 10 lakhs of population? मतलब 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाली अगर कोई नगर निगम है तो उसके लिए सीटों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? ए सत्तर, बी पचासी, सी नब्बे या फिर डी सौ। ए सत्तर, बी पचासी, नब्बे या फिर सौ। तो यानी कि हमने क्या देखा है, एक लाख से ज्यादा वाले आबादी वाले शहरी क्षेत्रों में नगर निगम का गठन किया जाता है। चालीस से सत्तर वहां पर क्या हो सकते हैं, वार्ड्स हो सकते हैं। लेकिन इसमें पूछा जा रहा है अगर दस लाख से ज्यादा जनसंख्या वाला अगर कोई नगर निगम है तो उसका अधिकतम सीमा आपकी वार्डों की कितनी हो सकती है? क्या वो सत्तर ही रहेगा, सत्तर से ज्यादा हम नहीं बना सकते? क्या वो पचासी हो जाएगा, क्या वो नब्बे हो जाएगा या फिर सौ हो जाएगा?
तो यहाँ से आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आपका आंसर, यानी कि अगर 10 लाख से ज्यादा जनसंख्या है तो वहाँ पर मैक्सिमम आपका कितना बनाया जा सकता है, 85 वार्ड तक बनाए जा सकते हैं। तो ये हो जाएगा आपका 40 से लेकर के 85 तक की जनसंख्या, वार्ड की संख्या यहाँ पर की जा सकती है। अगला सवाल हम देख लेते हैं, who amongst the following is elected directly by the people of constituencies of urban local government, मतलब निम्नलिखित में से किसे शहरी स्थानीय सरकार के निर्वाचन क्षेत्रों के लोगों द्वारा सीधे रूप से चुना जाता है या फिर ये प्रत्यक्ष रूप से चुनाव किसका होता है, ये पूछा जा रहा है। प्रत्यक्ष चुनाव द्वारा किन्हें चुना जाता है, ये आप लोगों से सवाल पूछा जा रहा है। तो ए हो गया ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नहीं, विकल्प हमारे पास क्या क्या है, ए पार्षद, दूसरे महापौर, तीसरे नंबर पर अध्यक्ष, तीसरे नगर, नंबर पर मुख्य नगर पालिका अधिकारी। 1 काउंसलर, 2 मेयर, 3 प्रेसिडेंट या फिर 4 आपका चीफ म्युनिसिपल ऑफिसर। तो जो काउंसलर होते हैं ये वो लोग हैं जो आपके क्या होते हैं, प्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं, बिल्कुल, है ना। अगर हम नगर निगम की बात करें तो हमारे पास जो काउंसलर होते हैं या पार्षद होते हैं उनकी संख्या 40 से लेकर कितनी होती है, 70 होती है, है ना। जबकि आपका नगर पंचायत और नगर, नगर पालिका परिषद जो होती है और नगर पंचायत, इन दोनों में जो आप लोगों के पार्षदों की संख्या होती है या फिर वार्डों की संख्या होती है वो कितनी हो जाती है, नगर निगम में 40 से 70 हो जाती है। और साथ साथ क्या, अगर 10 लाख से ज्यादा जनसंख्या है उस स्थिति में वहाँ पर कितनी हो जाती है, 40 से लेकर के 85 हो जाएगी, है ना। लेकिन अगर हम नगर पालिका परिषद और नगर पंचायत की बात करें तो वहाँ पर कितनी हो जाएगी, 15 से लेकर 40, 15 से लेकर के 40, मतलब न्यूनतम 15 और अधिकतम 40 हो जाएगी। इसके बाद में हमारे पास में क्या होते हैं, एक प्रशासनिक प्रमुख होता है और एक क्या होता है, राजनैतिक प्रमुख होता है। तो अगर हम प्रशासनिक प्रमुख की बात करें, है ना, तो नगर निगम में हम उसे क्या बोल रहे हैं, महापौर या फिर मेयर। और इन दोनों जगह में जो नगर पालिका परिषद है या फिर म्युनिसिपल काउंसिल है, वहाँ पर हम क्या बोलेंगे इसे, प्रेसिडेंट या फिर अध्यक्ष। यहाँ पर भी हम क्या बोलेंगे इसे, प्रेसिडेंट और अध्यक्ष।
ठीक है, और इन तीनों का ही क्या हो रहा है, इन तीनों का ही अप्रत्यक्ष चुनाव हो रहे हैं वर्तमान स्थिति में। इसके बाद में एक हमारे पास में प्रशासनिक प्रमुख हो जाएंगे और यहां पर ये हो गए कौन, आयुक्त या फिर कमिश्नर। यहां पर हो जाएंगे CMO, chief municipal officer, chief municipal officer. और ये दोनों जगह में हो जाएंगे आपका, नगर पंचायत में भी और नगर पालिका परिषद में भी। और इन्हें क्या बोला जाएगा हिंदी में भाई, इन्हें हिंदी में बोला जाएगा क्या, मुख्य, हाँ जी, तो इसे क्या बोला जाएगा, मुख्य नगर पालिका अधिकारी, मुख्य नगर पालिका अधिकारी। अब ये जो आपके क्या है, काउंसलर्स हैं या फिर पार्षद हैं, इन सभी का क्या होगा, प्रत्यक्ष रूप से चुनाव होगा। ये सभी का क्या हो रहा है, प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष चुनाव होंगे इनके। इसके बाद में जो आपके पॉलिटिकल हेड है या फिर राजनैतिक प्रमुख हैं, उन सभी का क्या है, अप्रत्यक्ष चुनाव होगा, अप्रत्यक्ष चुनाव होंगे। जबकि जो आपके राजनैतिक प्रमुखों के बाद में प्रशासनिक प्रमुख हैं, इनकी क्या होगी, नियुक्ति होगी। इनकी क्या होगी, नियुक्ति होगी, मतलब इनका क्या होगा, अपॉइंटमेंट होगा। और इनको कौन अपॉइंट करेगा, तो इनको अपॉइंट करेंगे कौन, छत्तीसगढ़ शासन या फिर गवर्नमेंट ऑफ छत्तीसगढ़। ठीक है, तो ये पूरा का पूरा मामला है आप लोगों का क्या, नगरीय प्रशासन से संबंधित। अब हमारे पास सवाल ये पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसे शहरी स्थानीय सरकार में निर्वाचन क्षेत्रों के लोगों द्वारा सीधे रूप से चुना जाता है, प्रत्यक्ष चुनाव किया जाता है? पार्षद, महापौर, अध्यक्ष या फिर मुख्य नगर पालिका अधिकारी। केवल एक, एक दो, एक दो तीन या फिर एक दो तीन चार। तो हमारे पास में ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा आंसर। वर्तमान परिस्थितियों में केवल पार्षद को क्या किया जाता है, प्रत्यक्ष रूप से चुनाव करके नगर निगमों में बैठाया जाता है। ठीक है, चलिए अगला चलते हैं। हाल ही में छत्तीसगढ़ का आम महोत्सव कहाँ मनाया गया?
Where was the mango festival of Chhattisgarh celebrated recently? Option number A, Indira Gandhi Krishi Vishwavidyalaya. Option number B, barrister Thakur Lal Thakur Chhedi Lal agricultural college Bilaspur. Option number C, Rajmohini Devi college of agriculture and science, ये आपका हो जाएगा सरगुजा। और Shaheed Gundadhur college of agriculture and science, ये हो जाएगा जगदलपुर। ठीक है, तो इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय कहां पर है? ये रायपुर में। इसके बाद में बैरिस्टर ठाकुर छेदीलाल कृषि महाविद्यालय कहां पर है? बिलासपुर में। राजमोहिनी देवी कृषि एवं विज्ञान महाविद्यालय ये कहां पर है? आपका सरगुजा में। और फाइनली शहीद गुंडाधुर कृषि एवं विज्ञान महाविद्यालय ये कहां पर है? आपका जगदलपुर में। तो इनमें से कौन से उस जगह पर मैंगो फेस्टिवल या फिर आम महोत्सव मनाया गया है, ये आप लोगों को बताना है। इस आम महोत्सव में दो लाख सत्तर हजार, दो लाख सत्तर हजार रुपए प्रति किलो वाले एक आम की भी प्रदर्शनी लगाई गई थी। मतलब अगर एक किलो आपको आम लेना है तो आपको कितने रुपए देने होंगे? दो लाख सत्तर हजार रुपए। और इस आम का नाम था जापानीज मियाजाकी, मियाजाकी मैंगो। इसकी भी प्रदर्शनी यहां पर लगाई गई थी। Indira Gandhi agricultural university, barrister Thakur Chhedilal कृषि महाविद्यालय रायपुर, राजमोहिनी देवी कृषि एवं विज्ञान महाविद्यालय सरगुजा, शहीद गुंडाधुर कृषि एवं विज्ञान महाविद्यालय जगदलपुर। तो यहां से हमारे लिए ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा आंसर। इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय में क्या किया गया था? मैंगो या फिर आम का महोत्सव मनाया गया है। वर्तमान में तेरह, चौदह और पंद्रह जून को क्या मनाया गया है? यहाँ पर मैंगो फेस्टिवल मनाया गया है। आगे चलते हैं। कितने शहरी निकाय, कितने शहरी स्थानीय निकाय हैं? मतलब छत्तीसगढ़ में वर्तमान में कितने नगर निगम, कितने नगर पालिका परिषद और कितने नगर पंचायत हैं, उनको आपको क्रम में जमाना है। How many urban local bodies are there in Chhattisgarh in order of municipal corporation, municipal council and nagar panchayat. तो क्या ये चौदह, अड़तालीस, एक सौ बाईस है, क्या ये ऑप्शन नंबर बी 14, 44 और 118 है, यानी कि 14 नगर निगम, 44 नगर पालिका परिषद और 118 नगर पंचायत, या फिर ये 13, 42, 118 है, या फिर ये 13, 48 और 182 है, 122 है। 14, 48, 122, 14, 44, 118, 13, 42, 118 या फिर 13, 48, 122। तो वर्तमान में हमारे छत्तीसगढ़ में सभी नवीन घोषित नगरीय निकायों को मिला करके कुल मिला करके एक सौ चौरासी हमारे पास में क्या है, नगरीय निकाय हैं, जिनमें से, ठीक है आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन में डील करेंगे। 14 नगर निगम है, 48 नगर पालिका परिषद है और 122 क्या है, नगर पंचायत है, यानी कि 14 म्युनिसिपल कॉरपोरेशंस, 48 म्युनिसिपल काउंसिल्स और 122 नगर पंचायत। सुंदर राज, हिमसागर, मालदा एवं तोतापरी ये किन किन किसकी किस्में हैं? सुंदर राज, हिमसागर, मालदा और तोतापरी निम्नलिखित में से किसकी किस्में हैं? They are the varieties of which of the following. क्या ये गेहूं की वैरायटीज हैं, क्या ये आम की वैरायटीज हैं, क्या ये जौ की वैरायटीज हैं, या फिर ये चावल की वैरायटीज हैं? A wheat, B mango, C barley या फिर डी राइस। सुंदर राज, हिमसागर, मालदा और तोतापरी। ए गेहूं, बी मैंगो, सी बाले या फिर डी राइस। तो ये सभी हमारे लिए ऑप्शन नंबर बी यानी कि मैंगो की वैरायटीज हैं। हाल ही में जो इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय में आम का महोत्सव मनाया गया था, उसमें इन सभी विशिष्ट प्रकार की आम की प्रजातियों का या फिर वैरायटियों का क्या किया गया था, एग्जीबिशन लगाया गया था। Question number 20, in how many urban local bodies of Chhattisgarh elections will be conducted in the year 2025? मतलब वर्ष 2025 में छत्तीसगढ़ के कितने शहरी स्थानीय निकायों में चुनाव कराए जाएंगे? क्या ये ऑप्शन नंबर ए है एक सौ चौरासी, या ऑप्शन नंबर बी है एक सौ उनहत्तर, क्या ऑप्शन नंबर सी है 15, या फिर ऑप्शन नंबर डी है 25? एक सौ चौरासी, एक सौ उनहत्तर, पंद्रह या पच्चीस, one eighty four, one sixty nine, one five fifteen या फिर टू फाइव ट्वेंटी फाइव।
तो 2025 में हमारे कुल मिलाकर के ऑप्शन नंबर सी 15 नगरीय निकायों में क्या कराए जाएंगे? चुनाव कराए जाएंगे। जबकि 2024 यानी कि इस साल हमारे यहाँ एक सौ उनहत्तर, वन सिक्सटी नाइन क्या होंगे? 169 नगरीय निकायों में चुनाव कराए जाएंगे। तो 2024 में कितने कराए जाएंगे? 169 में। और 2025 में कितने कराए जाएंगे? 15 नगरीय निकायों में चुनाव कराए जाएंगे। यहां पर खत्म होता है हमारा छत्तीसगढ़ से संबंधित एमसीक्यू, यानी कि जून के दूसरे हफ्ते में हुई उन सभी समसामयिकी घटनाएं जो हमारे राजकीय लेवल पर हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं, स्टेट लेवल पर। हमने कल उनका सबसे पहले क्या किया, सब्जेक्टिव वे में डील किया। आज हमने उनके क्या किए हैं, एमसीक्यूज डील किए हैं। कल हम क्या करने वाले हैं, नेशनल और इंटरनेशनल लेवल के current affairs को सब्जेक्टिव वे में डील करेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, उस पर आधारित हम अपना एमसीक्यू सेशन को फिर से आप सभी के सामने लेकर के आएंगे। तब तक आप सभी अपने current affairs की जर्नी में एक्सेल करते रहिए। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।